नमस्टे भारत नमस्टे किशान मैं गणिश किशान फिर से किशान का रेशाला प्लाटफॉर्म पर आज डेट है 13-7-23 आज हूं शिरपूर शिरपूर में कुछ किशान मित्र जुड़े हुए है यह कुछ दिखाने का प्रैस में कर रहा हूं साइड में ये चकरी का बिज लगा हुआ है जो सपेद कलर की आती है अभी फल नहीं लगा हुआ है लेकिन इस समय में इसका डिमाड काफी होता है में फोकस है पपिता मित्र रोड के बगल में ही पपिते का प्लाइंट लागया हुआ है इस साल की गर्मी की वज़े से काफी गड़ बढ़िया पपिते में आई है लेकिन फिर भी देखते हैं कि पपिते की क्या कंडिशन है देखने से तो पपिता ठीक लग रहा है मोटा यह नहीं बनी है ठीक इसलिए मैंने बोला क्योंकि पपिते में कभी भी नीचे का जो थर्ड है यह मोटा होना चाहिए यह जितना मोटा रहेगा उतना इसमें फल अच्छा और बहतरी दिनाएगा यहां पर कुछ अंतरवर्ती फसले नहीं थी क्या भी आपका परिशे बताए हम लोग कहां परें वह नंते आपन जावड़ेश प्लॉट आपला जैक पालबडे सिंग राजपुर्ट नहीं में किती बाई किती वर्थी लागवड के लिए इस साथ बाई पाच यह चामें दे कंद्धी आंतरवर्ती फसल गेटली होती है कि आत्मधे काई लागवड में अपला को कदी ची लागवडा ही हितरी मार्च मादे काई देट लक्षा नू अवह निए भरपुर प्लैंट जी आहे अए व्यवस्तित काई कैं प्लैंट शे गेले लेका यहाला य यह अच्छा में देग करा काया था आगा कि आगा कि अगे ज़ीज बोपएला बंजर बगिर्ला तो में तो मार्च ची लागवड जा है मार्टे ज़ा झाल नोस रहें कि पानांची शंध्य कि असलिवाई इस पानांची संध्य मुझ्या आपना लगभग लगभग मत है इसा सफ स मालेला है मार्च नंतर आज ची तारीक किती तेरा साथ तेरा मार्जर पकडला मार्च एप्रिल में जुन जुलेग चार महने धाले तीवस किती धाले पान कीती मोज ले आपन तीज तर्वाइडेशन केले ते चान उसरे चे पानांची शंग्या जाए ते वेवस्ति धाए पन याता बोडी स्ट्रक्चर जे आहे याता स्टम भाई हीवी बनाया पाई जो था जाड़ बनाया पाई जो था आच्छा करण साड़े तीन माईना बा यहां पर अभी इतनी जगा पर यहां पर बोर्डव मिशन पेश करेंगे तो प्रेस करने के बाद में यहां पर गेगा उस समय पौधा गिरपड़ वाली समझ चाथी आभगाना और यहां से यहां से यहां तक चुना और निलाथ होतां और यहाँ पर दुरॉły मिधाज के इसलिक दूरी गाड़ा गोल बनेगा उसको ब्रश से यहां पर लगा दो और बाद में अगर आपको ड्रिंचिंग करना है तो 200 लिटर पानी में वहीं लेना है और उसका ड्रिंचिंग कर देना है यहां तो पहुदा एक्दम आटोमेटिकली स्टेबल हो जाएगा अभी त्रिप्स और लेंगे तो उसके लिए करना क्या है 15 लेटर पानी में अपना रेटो मिल्ट गोल्ड आता है वह लेना है 15 ग्रैम और उलाला के लिए वह लेना है पांस से साथ एमेल और उसमें स्टिकर पांच इमेल इसका फॉलियोर स्प्रेश के उपर कर दो अगर आपके पास नीम है तो उसमें पांस से साथे में नीम वाइल भी आप ले सकते हूं पूरा फॉलियोर स्प्रेश कर दो तो थीप्स माइट्स और यह सारी चीज़े फंगल यह अभी इसके उपर रोप ठाम कर लेगी कुछ दिनों के बाद अभी डंपिंग वाली समश्चा भी दिखेगी अभी आप इसके उपर फॉल्योर स्प्रेश ले लो कि बाकी तो आपने बेसल डोस डाला हुआ है एक्चली बेसल डोस जब डालते होना आप ती ओपन नहीं डालना है यह अभी आप दाने देख रहे हैं यह वाला इसको बायमास कार्बन के साथ में अगर डालोगे ना गोबर के साथ म तो यह बढ़िया से काम करेगा और पूरा यहां पर क्योंकि इस साइट से आपके ड्रीफ है यहां पर तो जड़ोग काम करने का जो तरीका है यह पोधे का जो काम करने का ध्यान है अभी इस दिशा में है तो यहां पर बेसल डोस भरना है यहां पर अभी बारिश है तो ठी यह उतना आप तेक्स नहीं करेगा और यह पोधे के पास में डाल दिया है यहां से यहां आगर उड़ेगा ना तो इक प्रोचिंग करेगा तो पोधे में इसमें तना गलन वाली समझ्च्या बहुत भारी तरीके से आ सकती है थोड़ा इसकी तरफ ध्यान रखना है ठीक है बा कई सारी समस्या आई है दूप काफी तेज थी दूप के बज़े से बाकी जाड़ से हो गए आज क्या इसमें बखर चल रहा है कि हां खेड़ने लेकिन उनको बोलो कि पौधे से कम से कम देड़ फिट दूर में काम करें और पौधे के पास करोगे तो फिर खेड़ करते समय पौधे की जड़ों का मैं दिखा देता हूं यहां पर बखर चल रहा है तो बखर भी में दिखा देता हूं यह बीच में यह घास है खर्पतवार है इसको निकालने के लिए बखर चला रहे है यहां बखर बोलते हैं पौधे का बॉड़ी श्ट्रक्टर ठीक है लेकिन नीचे में आपको यह जहरीया दीख रही है यह इसका मैचुलिटी का सिम्टम है ठीक है और आने वाला हर पत्ता नीचे वाले पत्ते से चवड़ा और मोटा और लंबा है ठीक तो यह अच्छी सिम्टम है लेकिन कई गई जगा पे यह वाले डंपिंग वाली समस्षा भी आ ग पौधों के लिए करो क्या एक 200 लीटर पानी में तीन किलो ब्लीचिंग पाउडर और 200 ml क्लोरो पाइरिफास इसका गोल बनाओ और प्रती पौधा यह पौधे के पास में थोड़ा सा ऐसा कर लेना है यह ताकि यह उपर की मिट्टी फुड्री हो जाए है ना यह फुड्री 300 ml डायरे फौधे के दने के पास डालता है 300 ml तो यह पौधा ग्रीनरी बजरा पकड़ लेगा चलना शुरू कर देगा लेकिन यह करना है डायरे काप इसे मिट्टी पे डालो कि ना तो पानी इसा बहे के निकल जाता है क्यों पर यह चीज़े मैं दिखाने का प्रयास करता ह आपको यह बखखर चला रहे हैं यहाँ अभी होगा क्या मित्रो अभी जुलाई का मोसम है तो जुलाई में गौब्रेला किडा भी उपर की ओर आ जाता है तो कई जगा पर ऐसे पोधों में गौब्रेला किडा भी लगने की बहुत-बड़ी समश्य दिखी है है ना अभी ए प्रयोग करना ही पड़ेगा या फिर मेटाराइजिन एनी सोपली यह चीज़े आपको यूज करनी पड़ेगे अब यहां पर वाप्षा नहीं है फिर भी किसान यह ढरता है कि यार यहां पर खेड़ खड़ कर लो तो यह बक्कर यहां पर चल रहा है यह लाइन में तो बड़ा बक्कर है न यह बक्कर बोलते हैं इसको खर्पदवार निकल जाएगा इससे थोड़ा सा मैं दिखा देता हूं आपको यहां पर पूरी पूर्दे की जड़ें देखें न यहां नीचे लिखे रहा हूं यह बक्कर बख्कर उपर के ऊपर चला है कि थोड़ा सा उपर के ऊपर चलाएं यह बया थोड़ा सा एक पत्थर रख दो उसके उपर जैसे पेर रखते हो ना तो आपने को पता नहीं कि आपन कब ज्याधा प्रेस कर रहे क्या कर रहे इतना बड़ा एक पत्थर रख दोगे ना तो बराबर वह अपना लगना शुरू हो जाएगा लेकिन थोड़ा सा द्यान रखो यह पोधे की दिशा में थोड़ा सा कम ही दबाओ इस दिशा में दबाया तो चलेगा अब जैसे यह अधिशा जो है यह पर तो कभी भी पय रखते समय यहां पर रखो तो उस दिशा में मत रखो ताकि वहां की जड़े अभी उस दिशा की आओगे तो तो इस दिशा में उल्टी दिशा में दबाना है ना वरना पौधे की जड़े बहुत ज्यादा डिश्टप हो जाएगी और बाद में फिर आपको आज के दस दिन बाद 15 दिन के बाद खर्पत बाद तो चला जाएगा लेकिन पौधों में डिशॉडर दिखेगा पीलापन दिखेगा यह सारी चीजे क्योंकि जड़े तूटेगी ना फिर से जड़े बनाने के लिए नया प्रयास वही सारे पीला पड़ जाएगा वही चीजे है ठी ठीक है ओके थेंक्यों भारत नमस्ते की शान